Hi friends, welcome to Law Mate. I am Muskan Mandhyan, your legal guide. So guys, आज के इस Video में हम बात करेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ Liberty के बारे में, पार्ट टू। मैंने इस Video के एंड में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी शेयर किए हैं regarding concept of liberty. I request you guys कि आप लोग प्लीज मेरी बात ध्यान से सुनते रहिए एंड अगर ज़रूरी लगे तो नोट्स बनाते रहिए। Let's start. So state ही आपके लॉज बनाता है और स्टेट ही लॉज को इम्प्लीमेंट भी करता है और स्टेट खुद को एक्सप्रेस भी लॉ के थ्रू ही करता है। सो, एक तरीके से हम कह सकते हैं Liberty और लॉ के बीच में एक रिलेशनशिप है। Liberty के लिए प्रॉपर लॉज की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है, लेकिन वो लॉज का नेचर कैसा होगा, फॉर्म कैसा होगा, ठीक है, क्या वो सच में Liberty को मेंटेन कर पाएंगे कंट्री में या नहीं कर पाएंगे, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती हैं। अगर ऑटोक्रेटिक लॉज रहेंगे, ठीक है, टायरानिकल लॉज रहेंगे, क्रूएल लॉज रहेंगे, तो ये सारे लॉज Liberty को प्रोटेक्ट नहीं करेंगे बल्कि Liberty को कम करेंगे, ठीक है। इसीलिए लॉज का नेचर क्या है ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो, ऐसे लॉज जो इंसान की सेल्फ डेवलपमेंट में हेल्प कर रहे हैं, उसकी पर्सनालिटी को ग्रो करने में हेल्प कर रहे हैं, प्रोग्रेसिव है जो लॉज, ठीक है, वैसे लॉज हेल्प करेंगे Liberty को बढ़ाने में, Liberty को सिक्योर करने में, right. So law creates liberty in the form of rights, यानी लॉ ने हमें Liberty किस फॉर्म में दी है, राइट्स के फॉर्म में दी है, राइट। हम अपने राइट्स एक्सरसाइज करके एक लिबरल फीलिंग महसूस कर सकते हैं। लॉज जस्ट होने चाहिए, राइट, इक्वल मिलने चाहिए सबको, जिसके पास इक्वल राइट्स है सो दूसरे के पास भी इक्वल राइट्स होने चाहिए, अनजस्ट लॉज नहीं चलेंगे, ठीक है। सो, जैसे जैसे सोसाइटी बदलती है वैसे वैसे लॉ भी बदलता है, इसीलिए लॉ और Liberty के बीच का जो रिलेशन है वो हमेशा एक जैसा नहीं हो सकता है, है ना, वो बदलता रहेगा चेंजिंग टाइम के साथ। ऐसे लॉज भी नहीं होने चाहिए जिसकी वजह से सॉवरेंटी ही खत्म हो जाए, है ना, उस स्टेट में। ऐसे लॉज भी नहीं होने चाहिए जिसकी वजह से गवर्नमेंट ही गिर जाए और लोग बहुत ज़्यादा पावरफुल हो जाए। और ऐसे लॉज भी नहीं होने चाहिए कि गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा पावरफुल हो जाए और लोगों के लिए कुछ बचे ही ना, है ना, वो बिल्कुल ही सबॉर्डिनेट बन के रह जाए। तो लॉज इक्वली होने चाहिए, राइट, सभी के लिए कुछ ना कुछ हो। Safeguarding liberty. So liberty, state and law are supplementary to each other. Liberty, state, law, ठीक है, ये तीनों चीज़ें मिलके ही फंक्शन करती हैं। बट कभी-कभी क्या होता है यार, कुछ इंस्टीट्यूशंस, ठीक है, कुछ इंस्टीट्यूशंस, स्टेट एंड लॉ मिलके कभी-कभी इंडिविजुअल की जो Liberty है उसे वायलेट कर देते हैं, ठीक है। कोई ऐसा लॉ आ गया जो इंडिविजुअल की Liberty को वायलेट करता है, स्टेट ने कुछ ऐसे लॉज पास कर दिए या कुछ ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं जो इंडिविजुअल की Liberty को वायलेट करते हैं, ठीक है, ऐसा भी कभी-कभी हो जाता है।
तो यहाँ पे सबसे डिफिकल्ट चीज़ क्या है? यहाँ पे सबसे डिफिकल्ट चीज़ ये नहीं है कि हमें लिबर्टी अटेन करनी है, हमें लिबर्टी चाहिए, ये चीज़ डिफिकल्ट नहीं है, लिबर्टी तो मिल जाएगी। उससे भी ज़्यादा डिफिकल्ट चीज़ ये है कि लिबर्टी को बचाओगे कैसे। लिबर्टी मिल तो गई, अब उसे लिबर, उस लिबर्टी को सेफगार्ड करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट चीज़ है। और ये सच में रियलिटी है, ये आपके पास लिबर्टी तो है, लेकिन लिबर्टी को जब बचाना होगा वो सबसे डिफिकल्ट चीज़ हो जाती है। सो, इसीलिए आज हम वो सेफगार्ड्स भी डिस्कस करेंगे कि लिबर्टी को किस किस वे में हम बचा सकते हैं, किस किस वे में उसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं, राइट। फर्स्ट पॉइंट है democratic system. So democratic system में क्या होता है, लोग एक तरीके से नज़र रखते हैं गवर्नमेंट की एक्टिविटीज़ पर, राइट। डायरेक्टली और इनडायरेक्टली एक तरीके से गवर्नमेंट को कंट्रोल करते हैं, अपने फंडामेंटल राइट्स के थ्रू कंट्रोल करते हैं, अपने राइट टू वोट के थ्रू कंट्रोल करते हैं, राइट। इस तरीके से वो गवर्नमेंट की एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करते हैं। दस वो अपनी लिबर्टी पर भी नज़र रखते हैं। अब आप गवर्नमेंट को एक तरीके से नज़र रख रहे हो तो आपको पता है कि कौन सा लॉ सही रहेगा हमारी लिबर्टी के लिए, कौन सा लॉ सही नहीं रहेगा, है ना। जहां पे आपकी लिबर्टी इन्फ्रिंज हो रही होगी, आप तुरंत सुप्रीम कोर्ट भागोगे कि हमारी लिबर्टी इस लॉ से इन्फ्रिंज हो रही है, राइट। यही यही सबसे बड़ी खासियत है डेमोक्रेटिक सिस्टम की। नेक्स्ट पॉइंट है कॉन्स्टिट्यूशन। हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भी पर्सनल लिबर्टी की बात करता है आर्टिकल 21 में, ठीक है। सो लिबर्टी को प्रोटेक्ट करना यार बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशन में लिबर्टी को प्रोटेक्ट करने का प्रोविजन होना is very important, right. Different constitutions इस चीज़ को लेके बात करते हैं और हमें फंडामेंटल राइट्स भी दिए जाते हैं, राइट, जिनका इन्फ्रिंजमेंट अगर हुआ तो हम डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट को भी अप्रोच कर सकते हैं, हम डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं अगर हमारे फंडामेंटल राइट्स वायलेट हुए हैं तो। सो ये इतनी इंपॉर्टेंस फंडामेंटल राइट्स को क्यों दी जा रही है? ताकि हम अपनी लिबर्टी सिक्योर कर सके, राइट। वो राइट्स क्या है? वो राइट्स बेसिकली हमारी लिबर्टी है। लॉ हमें लिबर्टी किस फॉर्म में देता है? राइट्स के फॉर्म में देता है, ठीक है। इसीलिए फंडामेंटल राइट्स पे इतना ध्यान रहता है कि उन्हें प्रोटेक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट पॉइंट है फंडामेंटल राइट्स, ठीक है। जितने भी कॉन्स्टिट्यूशन है वो फंडामेंटल राइट्स को लेके प्रोविजन ज़रूर रखते हैं, ठीक है, बिकॉज उनका इम्प्लीमेंटेशन होना और उनका प्रोटेक्शन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इंडिपेंडेंट जुडिशरी, ठीक है। अच्छा, जुडिशरी का यार इंडिपेंडेंट होना क्यों ज़रूरी है? अगर जुडिशरी इंडिपेंडेंट नहीं रहेगी, उस पर गवर्नमेंट का कंट्रोल रहेगा, उस उस पर एग्जीक्यूटिव का कंट्रोल रहेगा, तो वो डिसीजन सही से कैसे डिलीवर कर पाएगी? अनबाइस्ड डिसीजंस हमें कैसे मिलेंगे? अदरवाइज तो पार्शियल डिसीजंस ही आएंगे, राइट। इसीलिए जुडिशरी का इंडिपेंडेंट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जुडिशरी पर जब प्रेशर नहीं होगा, ठीक है, किसी भी तरीके का प्रेशर नहीं होगा, तो वो impartial, unbiased and bold decisions deliver करेगी जो हमारे फंडामेंटल राइट्स को सिक्योर करेंगे। नेक्स्ट है डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर, राइट। जब गवर्नमेंट की पावर यार डिवाइड हो जाती है, ठीक है, डिवाइड हो जाती है जब गवर्नमेंट की पावर, तो वर्कलोड बहुत कम हो जाता है गवर्नमेंट के ऊपर, ठीक है। और जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है उसमें थोड़ा ना पावर चला जाता है। जब डिवाइड कर रहे हो पावर तो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट्स जो होती है उनके पास थोड़ी थोड़ी पावर आ जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है कि लोगों का इंटरेस्ट बढ़ता है उनमें, और प्लस एक अटैचमेंट की फीलिंग भी आती है लोगों की, है ना। अब लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है तो वो ज़्यादा अच्छे से कम्युनिकेट करती होगी लोगों से, इसीलिए लोग उससे काफ़ी ज़्यादा अटैच्ड फील करते हैं। इसी वजह से लोग लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में पार्टिसिपेट करना भी पसंद करते हैं, जिसकी वजह से लिबर्टी मेंटेन करना और ज़्यादा ईजी हो जाता है। वहीं आप सेंट्रलाइज्ड गवर्नमेंट की बात कर लो तो ऑटोक्रेसी है ना, ऑपरेशन, ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। नेक्स्ट है separation of powers. Separation of powers का मतलब है जो थ्री ऑर्गन्स है गवर्नमेंट के, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर एंड जुडिशरी, इन तीनों ऑर्गन्स को एक दूसरे से सेपरेट रहना चाहिए, ठीक है। मतलब अगर कोई लेजिस्लेचर का पार्ट है तो वही इंसान एग्जीक्यूटिव का पार्ट नहीं हो सकता, अगर कोई एग्जीक्यूटिव का पार्ट है तो वो इंसान जुडिशरी का पार्ट नहीं हो सकता, राइट। ऐसा क्यों किया जाता है? ताकि ये तीनों ऑर्गन्स एक दूसरे को इन्फ्लुएंस ना करें, है ना भाई। अगर कोई लेजिस्लेचर का इंसान होगा तो वो एग्जीक्यूटिव को इन्फ्लुएंस ना करे कि ऐसे काम करो वैसे काम करो, है ना। फंक्शंस बेसिकली ओवरलैप नहीं करने चाहिए, इन तीनों ऑर्गन्स को सेपरेटली फंक्शन करना चाहिए। कोई भी ऑर्गन एक दूसरे ऑर्गन को कंट्रोल ना कर सके, यही काम है सेपरेशन ऑफ पावर्स का। वैसे तो सेपरेशन ऑफ पावर्स और रूल ऑफ लॉ ये पूरे पूरे डॉक्ट्रीन्स हैं जो मैं आगे आपको पढ़ाऊंगी, इस वीडियो में नहीं, आगे आने वाले वीडियोस में हम लोग इन डॉक्ट्रीन्स को भी डिस्कस करेंगे। सो, अगर ये तीनों ऑर्गन्स गवर्नमेंट के सेपरेट रहेंगे, एक दूसरे से अलग रहेंगे, तो लिबर्टी बढ़ेगी कंट्री में, है ना, लिबर्टी बढ़ेगी और लिबर्टी को अच्छे से हम लोग प्रोटेक्ट कर पाएंगे। अगर ये तीनों ऑर्गन अलग-अलग नहीं होते, ठीक है, अगर इन तीनों ऑर्गन के फंक्शंस एक ही होते, ये मिल के रहते, ठीक है, ये सेपरेट नहीं होते, तो लेजिस्लेचर जो लॉज बनाता वो एग्जीक्यूटिव को अपने तरीके से इम्प्लीमेंट करने के लिए बोलता कि मैं जैसे बोल रहा हूँ एग्जीक्यूटिव, तुम वैसे ही इम्प्लीमेंट करो। तो इससे लोगों की लिबर्टी को और ज़्यादा खतरा बढ़ जाता, राइट। और अगर जुडिशरी के ऊपर इन दोनों का कंट्रोल रहता तब तो हो चुका, ठीक है, तब तो लिबर्टी कभी बच ही नहीं पाती। इसीलिए जुडिशरी का सेपरेट रहना, एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेचर का सेपरेट रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
नेक्स्ट है इकोनॉमिक प्रोटेक्शन एंड जस्टिस। जो इकोनॉमिक सिक्योरिटी है यार, वो सभी के, सभी इंडिविजुअल्स के पास अवेलेबल रहनी चाहिए, ठीक है। लेकिन जो हमारी इकोनॉमिक सिक्योरिटी है वो कब आएगी? वो तभी तो आएगी ना जब इनइक्वालिटी, अनएम्प्लॉयमेंट, ये सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी और जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो बढ़ेगा, जब इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ हम सबको मिलेंगी डेवलपमेंट के लिए, तभी तो इकोनॉमिक सिक्योरिटी आखिर मिल पाएगी, है कि नहीं? और अगर इकोनॉमिक सिक्योरिटी नहीं रही तो लिबर्टी यार मीनिंगलेस और बेसलेस है, है ना? बिकॉज हमारी जो बेसिक नेसेसिटीज़ होती है, रोटी, कपड़ा और मकान, एक तरीके से इकोनॉमिक सिक्योरिटी ही तो है ना। तो अगर इकोनॉमिक सिक्योरिटी नहीं रह गई तो आप मान लो कि लिबर्टी नहीं रह गई, लिबर्टी भी ख़त्म हो गई। लास्ट पॉइंट है फ्रीडम ऑफ प्रेस। अगर किसी कंट्री में प्रेस को कंट्रोल किया जा रहा है, जैसे कि चाइना, राइट, चाइना का पूरी, पूरा पूरा कंट्रोल है प्रेस पर, मीडिया पर, कि मीडिया क्या फैला रही है, क्या बोल रही है, रिपोर्टर्स क्या कर रहे हैं, क्या न्यूज़ बाहर भेज रहे हैं, इस पर पूरा पूरा कंट्रोल है चाइनीज़ गवर्नमेंट का, राइट। अगर ऐसा होता है कि कोई ऐसी खबर बाहर आ जाती है चाइना से, तो आप समझ सकते हो फिर क्या होता है उस इंसान के साथ। प्लस काफ़ी सारी चीज़ें लीक भी नहीं होती हैं उस कंट्री से, ठीक है। इसका मतलब ये गवर्नमेंट का बहुत ज़्यादा कंट्रोल है। लेकिन इससे होता क्या है, अगर प्रेस फ्री नहीं रहेगी, मीडिया फ्री नहीं रहेगी, there will be no freedom of press, तो लोग अपने व्यूज़ एक्सप्रेस किसके थ्रू करेंगे, ठीक है। ये जो प्रेस है इसी के थ्रू एक तरीके से हम अपना ओपिनियन एक्सप्रेस करते हैं, है ना। इसी के थ्रू हम अपनी बात गवर्नमेंट तक पहुंचाते हैं और इसी के थ्रू गवर्नमेंट की बातें हमारे तक पहुंचती हैं, ठीक है। तो एक तरीके से गवर्नमेंट और इंडिविजुअल के बीच में मीडियम का काम करता है प्रेस और मीडिया। अगर किसी इंडिविजुअल की लिबर्टी वायलेट हुई है और प्रेस उस चीज़ को अगर हाईलाइट नहीं करेगी तो ये बात गवर्नमेंट तक कैसे पहुंचेगी, है कि नहीं? गवर्नमेंट तक भी ये बात तभी पहुंचेगी जब प्रेस उस चीज़ को सही से हाईलाइट करेगी, सही से उस चीज़ के बारे में कम्युनिकेट करेगी, ठीक है। इसीलिए फ्रीडम ऑफ प्रेस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है for the for securing liberty. Various concepts of liberty, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है यार कॉन्सेप्ट ऑफ लिबर्टी में। प्लीज़ इसे मिस आउट मत करना, भले ही आपने पूरा वीडियो नहीं देखा है बट ये आपको पार्ट ज़रूर देखना चाहिए, वेरियस कॉन्सेप्ट्स ऑफ लिबर्टी, ठीक है। तो लिबर्टी के दो डायमेंशंस हैं, वो दो डायमेंशंस क्या हैं, एक है नेगेटिव एंड दूसरा है पॉजिटिव। यहाँ एक बात आपको याद रखनी चाहिए कि ये जो दो कॉन्सेप्ट है लिबर्टी के, नेगेटिव और पॉजिटिव, ये दोनों एक दूसरे के अपोज्ड नहीं है, ठीक है। मतलब इन दोनों के बीच में कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, ठीक है। ये बस दो तरह के कॉन्सेप्ट्स हैं जो एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं, ठीक है। These are complementary in nature. ऐसा नहीं है कि नेगेटिव लिबर्टी पॉजिटिव लिबर्टी के अगेंस्ट है या पॉजिटिव लिबर्टी नेगेटिव लिबर्टी के अगेंस्ट है, नहीं, they are complementary to each other.
अब जो मैं डिस्कस करूंगी Negative Liberty के बारे में, तो आपके लिए समझने में इजी हो, नोट्स बनाने में इजी हो, इसके लिए मैंने चीज़ें पॉइंट्स में समझाई हैं, ठीक है। आपको पैराग्राफ्स में लिखनी है, जैसा कि मैंने Liberty, Negative Liberty का कॉन्सेप्ट पॉइंट्स में लिखा है, लेकिन आपको पैराग्राफ में लिखना होगा एग्जाम में, ठीक है ना। जहां पे पॉइंट्स में लिखना होगा वहां मैं खुद बता दूंगी। सो, ये जो Liberty का स्ट्रगल था, जो Liberty की बात उठने लगी, ये उठी सेवनटीन्थ सेंचुरी में यूरोप में, ठीक है, जब न्यू मर्चेंट क्लास या न्यू मर्चेंट इंडस्ट्रियलिस्ट क्लास सामने आई, दैट इज कैपिटलिस्ट क्लास का जब you know उदय हुआ यूरोप में सेवनटीन्थ सेंचुरी में, तब Liberty की बात की जाने लगी, है कि नहीं। सो, इसी इंडस्ट्रियलिस्ट क्लास ने डिमांड उठाई Negative Liberty की। Negative Liberty किस फील्ड में? इकोनॉमिक फील्ड में, राइट। इकोनॉमिक स्फीयर में Negative Liberty की बात उठी। सो, जो Negative Liberty को सपोर्ट करते हैं, जो चैंपियंस हैं Negative Liberty के, वो मानते हैं कि इंडिविजुअल के पास चॉइस होनी चाहिए रिसोर्सेज और टेक्निक्स को लेके, ठीक है ना। मतलब वो कौन से रिसोर्सेज यूज करना चाहता है प्रोडक्शन में, कौन सी टेक्निक यूज करना चाहता है प्रोडक्शन में, इंडस्ट्रियल टेक्निक यूज करना चाहता है, ठीक है ना, मतलब मशीन्स को यूज करना चाहता है या मैन पावर यूज करना चाहता है, ठीक है, लेबर पावर यूज करना चाहता है। तो ये सारी चॉइसेस इंडिविजुअल के ऊपर होनी चाहिए। सो, जो Negative Liberty का आइडिया था, इससे लेजेस फेयर निकल कर आया, राइट। इससे डॉक्ट्रीन ऑफ लेजेस फेयर इमर्ज हुआ। लेजेस फेयर का मतलब क्या होता है? Freedom from government interference in economic spheres, यानी जो इकोनॉमिक स्फेयर्स है, ठीक है, जो इकोनॉमिक फील्ड है, जहाँ पे इकोनॉमी की बातें हो रही हैं, वहाँ पे स्टेट की इंटरफेरेंस नहीं होनी चाहिए, वहाँ पे गवर्नमेंट को इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। सो Negative Liberty का सिंपल सा मतलब क्या है? Negative liberty implies absence of all types of restraints, मतलब किसी भी तरीके के रेस्ट्रेंट नहीं रहने चाहिए, किसी भी तरीके का रोड़ा नहीं रहना चाहिए। And right to do whatsoever one's like, यानी जिसकी जो मर्जी है वो वो कर सकता है, इतनी Liberty होना is Negative Liberty. So Negative Liberty क्या थी? Negative liberty was freedom of trade, freedom of enterprise, यानी फ्रीडम ऑफ ट्रेड, जिसको भी मैं चाहूँ सामान बेच सकती हूँ, ठीक है, फ्रीडम ऑफ एंटरप्राइज, मैं किसी भी तरीके का काम कर सकती हूँ। State was viewed as a negative state, ठीक है, स्टेट को एक Negative स्टेट कहा गया था क्योंकि स्टेट का कोई रोल ही नहीं था, ठीक है ना, इसीलिए it was a negative state. So Negative Liberty के फीचर्स क्या क्या हैं? Absence of restraints imposed by the states और सोसाइटी इज Liberty, यानी रेस्ट्रेंट न होना, ठीक है, कॉन्स्ट्रेंट न होना, ठीक है, किसी भी तरीके का ऑब्स्टिकल नहीं होना, वो Liberty कहलाएगा, वो Negative Liberty कहलाएगा। There is natural self contradiction between the independence and authority of the state, ठीक है।
एक तरीके का ना कॉन्ट्रडिक्शन है। किसके बीच में कॉन्ट्रडिक्शन है? इंडिपेंडेंस के बीच में और स्टेट की अथॉरिटी के बीच में। यानी अगर इंडिविजुअल को इंडिपेंडेंस चाहिए तो स्टेट को अपनी अथॉरिटी कम करनी होगी, और स्टेट को अगर अपनी अथॉरिटी बढ़ानी है तो इंडिविजुअल की इंडिपेंडेंस छीननी होगी, है ना। तो ये एक कॉन्ट्रडिक्शन है इन दोनों के बीच में, और ये कॉन्ट्रडिक्शन हमें Negative Liberty में देखने को मिलता है, जहाँ इंडिविजुअल ये बोल रहा है कि हमें पूरी तरीके से फ्रीडम मिलनी चाहिए, हमें हर स्फेयर में फ्री करो, ठीक है, पूरी तरीके से फ्रीडम दो, वहीं स्टेट की अथॉरिटी मेंटेन होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, है कि नहीं। यहीं पे सेकंड पॉइंट प्रूव हो जाता है कि कॉन्ट्रडिक्शन है इंडिपेंडेंस के बीच में, फ्रीडम के बीच में, है ना, इंडिपेंडेंस और freedom and authority of the state के बीच में, इन दो चीज़ों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है Negative Liberty के अंदर। The government which governs the least is the best, यानी जो गवर्नमेंट, जो गवर्नमेंट कम से कम इंटरफेयर करती है इंडिविजुअल की लाइफ में, ठीक है, वो उतनी ही बेस्ट बनती है। Freedom of life, property and expression are unlimited, ठीक है। फ्रीडम ऑफ लाइफ, आप कुछ भी चाहो वो कर सकते हो, you are free. Freedom of property, आप जितनी भी प्रॉपर्टी रखना चाहो रख सकते हो। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, आप जो बोलना चाहो, जो एक्सप्रेस करना चाहो कर सकते हो, ठीक है। और ये अनलिमिटेड होती है Negative Liberty में। इसी वजह से, इसी वजह से कैपिटलिस्ट के पास बहुत ज़्यादा पैसा गया, Negative Liberty की वजह से ही उन्होंने बहुत ज़्यादा कमाया, वो बहुत ज़्यादा रिच बने और गरीब और ज़्यादा गरीब बने। सिविल और पॉलिटिकल लिबर्टीज़ का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Capitalist economy is a natural system in which the individual automatically enjoys the maximum economic freedom, ठीक है। कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में individual automatically economic freedom enjoy करने लगता है, राइट, क्योंकि कैपिटलिस्ट ने ही तो बात उठाई थी ना Negative Liberty की in economic sphere. Economic inequality is an essential condition of the liberty and its essential consequence. Economic inequality तो रहेगी भाई, क्योंकि अमीर के पास इतना ज़्यादा पैसा जाएगा, क्योंकि इकोनॉमिक जो फ्रीडम मिली हुई है वहाँ पे गवर्नमेंट का कंट्रोल तो है नहीं, तो जिसको जितना कमाना है, जितना ज़्यादा चाहिए उतना लेकर जाएगा। अमीर और ज़्यादा अमीर बनेगा, गरीब और ज़्यादा गरीब बनेगा। सो Negative Liberty के कौन से दो प्रोपाउंडर्स हैं? वो है first John Stuart Mill, second Harold J Laski. आज इन्हीं के हम व्यूज पढ़ने वाले हैं यार Negative Liberty में। पहला है John Stuart Mill. John Stuart Mill मानते हैं कि स्टेट के पास राइट नहीं है कि वो इंडिविजुअल की लाइफ में इंटरफेयर करे। मतलब स्टेट के पास बहुत ही कम राइट है, समझ लो बहुत ही कम राइट है कि वो इंडिविजुअल की लाइफ में इंटरफेयर कर सकता है।
तो वो जिसके उसके पास जो बहुत ही ज़्यादा कम राइट है तो वो किस रिस्पेक्ट में इंटरफेयर करेगा, है ना, किस रिस्पेक्ट में वो इंडिविजुअल की लाइफ में इंटरफेयर कर सकता है। सी, मैंने यहाँ पे लिखा है ना, state can put limitations on the actions of individuals in two respects. ये चीज़ रॉन्ग है यार, ठीक है। जो मैंने ये लिखा है अदर्स रिगार्डिंग और social activities and the other self regarding और इंडिविजुअल एक्टिविटीज़, ये इंडिविजुअल की एक्टिविटीज़ है, ठीक है, जिसको मिल ने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। मिल ने इंडिविजुअल की एक्टिविटीज़ को दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। पहली है अदर्स रिगार्डिंग, दूसरी है सेल्फ रिगार्डिंग, ठीक है। तो स्टेट जो लिमिटेशंस लगा सकता है इंडिविजुअल पर, वो अदर्स रिगार्डिंग या सोशल एक्टिविटीज़ के कॉन्टेक्स्ट में लगा सकता है, ठीक है। जो सेल्फ रिगार्डिंग एक्टिविटीज़ है वहाँ पर स्टेट इंडिविजुअल पर रेस्ट्रिक्शंस या लिमिटेशंस नहीं लगा सकता है, ठीक है। प्लीज़ इस चीज़ को सही कर लो, I am sorry for this mistake, आप इस चीज़ को प्लीज़ करेक्ट कर लीजिएगा सही से। सो, जो अदर्स रिगार्डिंग एक्टिविटीज़ रहती हैं या सोशल एक्टिविटीज़ रहती हैं, वो ऐसी एक्टिविटीज़ रहती हैं इंडिविजुअल की जो सोसाइटी को अफेक्ट करती हैं या दूसरों की ज़िंदगी को अफेक्ट करती हैं। मतलब इन एक्टिविटीज़ के थ्रू इंडिविजुअल बाकी लोगों के कांटेक्ट में आता है एंड दस इंडिविजुअल बाकी लोगों के कांटेक्ट में आता है, इसीलिए स्टेट का अधिकार है कि वो इन एक्टिविटीज़ को कंट्रोल कर सकता है। यहाँ पर स्टेट रेस्ट्रिक्शंस लगा सकता है। कौन-कौन सी ये एक्टिविटीज़, चलिए देखें। वो एक्टिविटीज़ जो दूसरों को हार्म पहुंचा रही हैं, ठीक है, किसी को पत्थर मारना, ठीक है, किसी को गन, गन से शूट करने की कोशिश करना, ये सारी एक्टिविटीज़ दूसरों को हार्म कर रही हैं क्योंकि इंडिविजुअल दूसरे लोगों के कांटेक्ट में आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पे स्टेट के पास पूरी पूरी अथॉरिटी है कि वो यहाँ पे इंटरफेयर करे, ठीक है, और इंडिविजुअल को पनिश भी करे। फिर दूसरी है ऐसी एक्टिविटीज़ जो कि दूसरों के लिए ज़रूरी तो हैं, ठीक है, दूसरों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, लेकिन इस मामले में इंडिविजुअल को आप फोर्स नहीं कर सकते हो। तो ऐसी एक्टिविटीज़ हो गई चैरिटी, डोनेशन, है ना। यहाँ पे इंडिविजुअल को हम ज़बरदस्ती फोर्स नहीं कर सकते कि जाओ चैरिटी करो, जाओ यहाँ पे डोनेट करो, नहीं, एक तरीके से उसे प्रोहित, प्रोत्साहित कर सकते हैं, ठीक है, मोटिवेट कर सकते हैं कि हाँ आप प्लीज़ डोनेट करिए, चैरिटी करिए, गरीबों की मदद करिए, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ प्रोत्साहित किया जा सकता है, मोटिवेट किया जा सकता है, ज़बरदस्ती ये काम नहीं करवाया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ स्टेट इंटरफेयर नहीं कर सकता, सिर्फ मोटिवेट कर सकता है इंडिविजुअल को। सेकेंड कैटेगरी की एक्टिविटीज़ हैं सेल्फ रिगार्डिंग एक्टिविटीज़, ठीक है। ये ऐसी एक्टिविटीज़ है जो इंडिविजुअल अपनी प्राइवेट लाइफ में परफॉर्म करता है, ठीक है, जो सिर्फ उसी से रिलेटेड है, सिर्फ इंडिविजुअल से ही रिलेटेड है, ठीक है। और ये सारी एक्टिविटीज़ जो इंडिविजुअल करेगा वो उसी को अफेक्ट भी करेंगी, ठीक है, इसीलिए इनको सेल्फ रिगार्डिंग एक्टिविटी, एक्टिविटीज़ कहा जा रहा है। लेकिन अगर इन एक्टिविटीज़ के थ्रू इंडिविजुअल किसी और को हार्म कर रहा है, किसी और को चोट पहुंचा रहा है, तब स्टेट को इंटरफेयर करना पड़ेगा सेल्फ रिगार्डिंग एक्टिविटीज़ में।
सो लेट्स सी कि क्या होती हैं सेल्फ रिगार्डिंग एक्टिविटीज़। पहला है फ्रीडम टू एक्सप्रेस और कंसिडर, फॉर कंसिडर नहीं होगा, और consider, in which it is not possible for the state to exercise control. ठीक है, ऐसी एक्टिविटीज़ जहाँ पे इंडिविजुअल को एक्सप्रेस करने का पूरा पूरा अधिकार है, वहाँ पे स्टेट इंटरफेयर नहीं कर सकता है। नेक्स्ट पॉइंट है फ्रीडम टू वर्क। ठीक है, जिस, जिसको जो काम करना है उसे वो काम करने देना चाहिए। ठीक है, जब तक वो लीगल है। अगर इलीगल है तो ऑब्वियसली स्टेट का इंटरफेयर करना ज़रूरी हो जाएगा, बिकॉज ये लिबर्टी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इंडिविजुअल के डेवलपमेंट के लिए, है ना। अगर इंडिविजुअल एक्सपेरिमेंट्स नहीं करेगा, डिफरेंट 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 एक्सपेरिमेंट्स नहीं करेगा, तो उसकी ग्रोथ कैसे होगी, ठीक है ना, सोसाइटी डेवलप कैसे होगी, ठीक है। अदरवाइज सोसाइटी का डेवलपमेंट ही ब्लॉक हो जाएगा। इसलिए फ्रीडम टू वर्क बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी वजह से मिल ने क्या प्रोपाउंड किया, individualistic and negative liberty. So John Stuart Mill के व्यूज़ के बारे में कुछ क्रिटिसिज्म्स भी हमारे सामने निकल कर आए। लेट्स सी कि वो क्या है। सो मिल ने जिस तरीके से एक्टिविटीज़ को डिवाइड किया सेल्फ रिगार्डिंग और अदर्स रिगार्डिंग एक्टिविटीज़ में, ये काफ़ी ज़्यादा मिसलीडिंग लगा क्रिटिक्स को, है ना। सो, जैसा कि मिल ने कहा है कि इंडिविजुअल सॉवरेन है, ठीक है, इंडिविजुअल सॉवरेन है अपनी बॉडी और अपने माइंड को लेके, यानी अपनी बॉडी और अपनी माइंड पर इंडिविजुअल का पूरा पूरा अधिकार है और कोई और उसे इस मामले में गाइड नहीं कर सकता, ना ही इंटरफेयर कर सकता। तो ये काफ़ी ज़्यादा यू नो साउंड प्रोपोजिशन नहीं है, ये चीज़ गलत है। ऐसे तो इंडिविजुअल बहुत कुछ गलत भी करेगा, बहुत कुछ रॉन्ग भी करेगा, तो क्या उसे वहाँ रोक कर समझाया नहीं जाए, वहाँ उसे रोक कर बताया नहीं जाए? इसी वजह से ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा गलत है, क्योंकि मिल कहते हैं कि इंडिविजुअल को बिल्कुल भी गाइड नहीं किया जाए, उसे बिल्कुल भी उसकी लाइफ में इंटरफेयर ना किया जाए, चाहे वो गलत ही क्यों ना कर रहा हो। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा गलत लगी क्रिटिक्स को। यही दो क्रिटिसिज्म्स हैं मिल की Negative Liberty के बारे में। सो Negative Liberty को लेके जो हमारे नेक्स्ट प्रोपाउंडर हैं उनका नाम है हेरोल्ड जे लास्की। सो लास्की का मानना है इंडिविजुअल को एक प्रॉपर एनवायरनमेंट मिलना चाहिए, एक प्रॉपर इकोलॉजी मिलनी चाहिए खुद के डेवलपमेंट के लिए। एक तरफ से लास्की ये कहते हैं कि स्टेट को कुछ करना चाहिए इंडिविजुअल्स के लिए, ठीक है, कुछ पॉलिसीज लेकर आनी चाहिए, ठीक है, कुछ इनिशिएटिव्स करने चाहिए स्टेट को इंडिविजुअल्स के लिए, कुछ फैसिलिटीज लेकर आनी चाहिए। दूसरी तरफ से वो ये कहते हैं कि ये पूरी पूरी तरह पूरी पूरी तरह से इंडिविजुअल के ऊपर है कि वो उन फैसिलिटीज़ को यूज़ करना चाहता है या नहीं, वो उनका बेनिफिट्स लेना चाहता है या नहीं, ये चीज़ इंडिविजुअल पर छोड़ देनी चाहिए। एक तरफ से इनका मानना है कि जो रेस्ट्रेंट्स लगाए जाते हैं सोसाइटी पर या जो लिमिटेशंस लगाई जा रही हैं सोसाइटी पर वो सही हैं, ठीक है, वो सही हैं, लेकिन हर तरह की लिमिटेशन, हर तरह का रेस्ट्रिक्शन प्रॉपर नहीं है, ठीक है, हर तरह का रेस्ट्रिक्शन भी सही नहीं माना जाएगा। सो, एक तरीके से इन बातों को सुनकर ये लगता है कि जो लास्की है वो बैलेंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, स्टेट की अथॉरिटी के बीच में बैलेंस बना रहे हैं और इंडिविजुअल की फ्रीडम के बीच में बैलेंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे लिखा है, Laski's concept of liberty is neither to act according to one's will in autocratic manner, यानी लास्की का जो कॉन्सेप्ट है ना तो वो ऐसा है कि खुद की विल के अकॉर्डिंग तुम जो चाहो वो करो, ठीक है, nor the obedience to laws blindly, और ना ही आपको लॉज जो हैं उनको ब्लाइंडली फॉलो करना चाहिए, ठीक है, ना तो आपको अपनी बहुत ज़्यादा चलानी चाहिए और ना तो आपको लॉज को ब्लाइंडली फॉलो करना चाहिए, सब कुछ लिमिट में रहना चाहिए, राइट, एक बैलेंस रहना चाहिए। इसीलिए यहाँ पे लिखा है the basis of both liberty and its control is moral as well as social. More नहीं होगा, मोरल होगा, moral as well as social, यानी जो लिबर्टी और उसके कंट्रोल का बेसिस है वो मोरल और सोशल होना चाहिए। सो, लास्की ने तीन तरह की लिबर्टीज की बात की है। पहला है प्राइवेट लिबर्टी, ठीक है। सो, जब इंडिविजुअल एक तरीके से you know development को अपने अचीव करता है, हाईएस्ट डेवलपमेंट को अचीव करता है अपनी एक्टिविटीज़ के थ्रू, ठीक है, वेरियस अपॉर्चुनिटीज़ के थ्रू, उसे हम कहते हैं प्राइवेट लिबर्टी, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल उसकी फैमिली लाइफ, ठीक है, ये एक तरीके की उसकी प्राइवेट लिबर्टी में आता है कि वो अपनी फैमिली लाइफ में कैसे रह रहा है। नेक्स्ट है पॉलिटिकल लिबर्टी। ये एक तरह ऐसी लिबर्टी है जहाँ पे इंडिविजुअल के पास अधिकार होना चाहिए कि वो जो पॉलिटिकल लाइफ है कंट्री की या जो पॉलिटिकल एरेना है कंट्री का, वहाँ पे जाके वो एक्टिवली पार्टिसिपेट कर सके। फॉर एग्जाम्पल वोट दे सके, ठीक है, अपना ओपिनियन रख सके, ये उसका पॉलिटिकल लिबर्टी का पार्ट बन जाएगा। नेक्स्ट है आपकी इकोनॉमिक लिबर्टी, ठीक है। सो इकोनॉमिक लिबर्टी में लोगों के पास at least facilities and securities होनी चाहिए कि वो सफिशिएंटली अर्न कर सके अपनी फैमिली के लिए, दो वक्त का खाना अपनी फैमिली को खिला सके, इतना उनके पास होना चाहिए। ये इकोनॉमिक लिबर्टी का पार्ट है, ठीक है। स्टेट को ऑब्लाइज किया जाता है, स्टेट से रिक्वेस्ट की जाती है कि वो at least minimum wages workers को ज़रूर दे, ठीक है, कुछ नहीं तो मिनिमम वेजेस ज़रूर दे। अब हम नेक्स्ट डायमेंशन डिस्कस करेंगे लिबर्टी का, that is positive liberty. So positive liberty क्या इंप्लाई करती है? पॉजिटिव लिबर्टी इंप्लाई करती है कि एडिक्वेट फैसिलिटीज, ठीक है, एडिक्वेट फैसिलिटीज हर किसी के पास होनी चाहिए, हर सेक्शन के पास होनी चाहिए सोसाइटी में, ताकि वो अपनी लाइफ एंजॉय कर सके और सोशली डिजायरेबल राइट्स को एंजॉय कर सके, ठीक है, अपने लाइफ को अच्छे से जी सके।
चाहे गरीब हो या अमीर, सभी के पास अपॉर्चुनिटीज़ होनी चाहिए अच्छे से रहने के लिए, ऑनरेबली रहने के लिए। Positive Liberty में कुछ कुछ रेस्ट्रेंट्स रहेंगे, ठीक है, लेकिन ये आपको रियल अपॉर्चुनिटी मिलेगी सेल्फ डेवलपमेंट की, ठीक है, अपने अंदर कैसी कैसे डेवलप किया जाता है खुद को, ठीक है, अंदरूनी बदलाव कैसे आता है उसकी अपॉर्चुनिटी भी मिलेगी। इटर्नल डेवलपमेंट की अपॉर्चुनिटी मिलेगी जिससे इंडिविजुअल अपनी पर्सनैलिटी को डेवलप कर पाएगा। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखने वाली है कि स्टेट जो है वो सिर्फ अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड कर पाता है, ठीक है, वो सिर्फ अपॉर्चुनिटीज़ दे सकता है, लेकिन उसको बेनिफिट कैसे लेना है वो पूरी तरीके से इंडिविजुअल के ऊपर है। State can provide facility for education but to utilize the facility depends on the individual, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल स्टेट एजुकेशन की फैसिलिटी दे रहा है, लेकिन अब ये इंडिविजुअल के ऊपर है कि वो एजुकेट होना चाहता है या नहीं। जो सोसाइटी में अंडर प्रिविलेज्ड लोग हैं, ठीक है, जो वीकर सेक्शन है सोसाइटी के, उनको स्टेट को प्रोटेक्ट करना चाहिए, ऐसा कहना है Positive Liberty का। इसीलिए स्टेट को इंटरफेयर करना चाहिए इंडिविजुअल की लाइफ में, ताकि सभी को सारी फैसिलिटीज मिल सके, है ना। इसीलिए यहाँ पे स्टेट का रोल बढ़ा दिया गया है और इसे पॉजिटिव रोल कहा गया है स्टेट का। फीचर्स क्या क्या हैं Positive Liberty के? Real liberty means the proper imposition of restrictions, ठीक है, जो रेस्ट्रिक्शंस लगाए जा रहे हैं वो सही से लगाए जाने चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि भयानक रेस्ट्रिक्शंस लगाए जा रहे हैं कि पूरी पूरी Liberty ही कर्ब कर ली गई, पूरी Liberty ही छीन ली गई, नहीं, एक लिमिट में रेस्ट्रिक्शंस लगाए जाने चाहिए, वही असली Liberty है। ये बोलती है there is no self contradiction between the state and individual. कुछ याद आ रहा है Negative Liberty में हमने क्या पढ़ा था? इस क्या पढ़ा था? सेल्फ कॉन्ट्रडिक्शन है किसके बीच में? स्टेट की अथॉरिटी के बीच में और इंडिपेंडेंस के बीच में। लेकिन ये कह रही है Positive Liberty कोई सेल्फ कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है, ठीक है। It means that the authority of the state does not hinder the freedom of individual, यानी स्टेट की जो अथॉरिटी है वो इंडिविजुअल की फ्रीडम को हार्म नहीं पहुंचाएगी। सो, अगर स्टेट कुछ अच्छे सर्कमस्टेंसेस, अच्छी सिचुएशन, अच्छा एनवायरनमेंट दे रहा है इंडिविजुअल को, तो इंडिविजुअल अपनी लाइफ इंडिपेंडेंटली जी सकता है। जब मैं Positive Liberty पढ़ा रही हूँ तो प्लीज़ एक तरीके का you know comparison करते रहिएगा अपने माइंड में Negative Liberty और Positive Liberty के बीच में, और मैं बीच बीच में पॉइंट्स भी बताऊंगी डिफरेंस के, तो आप उसको नोट डाउन भी करते रहिएगा, रफली नोट डाउन कर लीजिए बट लिखते रहिएगा। थर्ड पॉइंट है कि कैपिटलिस्ट और लेबर्स के इंटरेस्ट में हार्मनी लेकर आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एक बैलेंस लेकर आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो, आप देख सकते हो जो पॉजिटिव व्यू है Liberty का वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव है, वाइड है, प्रैक्टिकल है एंड मॉडर्न है, ठीक है ना, in comparison to negative concept. Negative concept थोड़ा एक्सट्रीम है Liberty का, ठीक है, वो ये कह रहा है कि बिल्कुल भी रेस्ट्रिक्शंस होने ही नहीं चाहिए। Positive Liberty का कॉन्सेप्ट जो एक तरीके से बैलेंस बना रहा है अथॉरिटी के बीच में और फ्रीडम के बीच में, इसीलिए Positive Liberty का कॉन्सेप्ट थोड़ा मॉडर्न है।
सो Positive Liberty के एक्सपोनेंट्स या प्रोपाउंडर्स कौन है? थॉमस ग्रीन हिल है पहले, दूसरे बर्नर्ड बोसांक्वेट। सो हमारे पहले प्रोपाउंडर है Thomas Hill Green. Thomas Hill Green एक आइडियलिस्ट थिंकर है, ठीक है, जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्गेस्ट प्रोपाउंडर रह चुके हैं पॉजिटिव लिबर्टी के। ग्रीन मानते हैं कि इंडिविजुअल तभी फ्री होता है जब वो एक आइडियल पर्सनालिटी अचीव कर पाए, ठीक है, जब वो रूल्स को फॉलो कर पाए एंड ये भी समझे कि रूल्स फॉलो करने लायक हैं या नहीं। इंडिविजुअल क्या उतना भी अचीव कर पा रहा है जितनी उसकी चाह है। ग्रीन का मानना है कि स्टेट को हिंड्रेंसेस हटानी चाहिए, ठीक है, जो एक तरीके के रेस्ट्रेंट्स हैं वो इंडिविजुअल के रास्ते से हटाने चाहिए ताकि वो अपनी पर्सनालिटी को डेवलप कर सके। ग्रीन मानते हैं कि सेल्फ सेटिस्फैक्शन होना ज़रूरी है, ठीक है, लेकिन वो सेल्फ सेटिस्फैक्शन परमिसिबल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप ऐसे काम कर रहे हो, गंदे काम कर रहे हो जिससे आपको सेल्फ सेटिस्फैक्शन मिल रहा है, वो सेल्फ सेटिस्फैक्शन अलाउड नहीं है। सेल्फ सेटिस्फैक्शन रूल्स के अंदर ही रहकर होना चाहिए। सो ग्रीन की जो लिबर्टी है या ग्रीन ने जो कॉन्सेप्ट दिया है लिबर्टी के, उसके दो फीचर्स हैं। पहला है freedom to perform definite work. कुछ ऐसे काम हमें करने चाहिए जो कि हमारा डेवलपमेंट कर सकें, ठीक है, ऐसे काम करने चाहिए जो पूरी सोसाइटी के लिए अच्छे हों, ठीक है, जिससे हमारा भी वेलफेयर हो, सोसाइटी का भी वेलफेयर हो, बाकी इंडिविजुअल्स का भी वेलफेयर होना चाहिए। ऐसी एक्टिविटीज़ हमें परफॉर्म करनी है, ठीक है। ऐसी activities like alcohol, gambling, theft, ये सारी एक्टिविटीज़ लिबर्टी की कैटेगरी में नहीं आती हैं। नेक्स्ट है, इसका जो फीचर है वो है पॉजिटिव लिबर्टी, ठीक है। ग्रीन का मानना है कि इंडिविजुअल को एथिकल एक्टिविटीज़ परफॉर्म करनी चाहिए to formulate his ideal character. अपना अच्छा कैरेक्टर बनाने के लिए उसे एथिकल एक्टिविटीज़ परफॉर्म करनी चाहिए। कुछ एरियाज में इंडिविजुअल की एक्टिविटीज़ को रेस्ट्रेंट करेगा स्टेट और इंटरफेयर भी करेगा। ग्रीन का मानना है कि लॉ ही लिबर्टी को प्रोटेक्ट करता है। सो जो इंडिविजुअलिस्ट्स हैं, ठीक है, इंडिविजुअलिस्ट का मानना है कि state should not interfere in the activities of individual. वहीं दूसरी तरफ ग्रीन का मानना है स्टेट का इंटरवेंशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इंडिविजुअल और सोसाइटी के डेवलपमेंट के लिए। The policy of non-interference in the economic sphere and no restriction of any type in this field or laissez-faire are unaccept-, unacceptable to Green. So जैसा कि हमने पढ़ा नेगेटिव लिबर्टी के बारे में कि कोई भी इंटरफेरेंस नहीं होनी चाहिए इकोनॉमिक स्फेयर में, ठीक है, लेजिस्फेयर होना चाहिए, ये सारी चीज़ें ग्रीन को पसंद नहीं है, इसके अगेंस्ट हैं ग्रीन। ग्रीन का मानना है पर्सनालिटी का डेवलपमेंट स्टेट के अंदर रहकर ही पॉसिबल है एंड ना कि उसके बाहर, ठीक है। It is the duty of the state to create all those conditions which help the individual in his development. ठीक है, स्टेट को ऐसी कंडीशंस बनानी चाहिए जो इंडिविजुअल को उसके डेवलपमेंट में ठीक है, हेल्प करे and remove the possible obstacles in his way, और वो सारे ऑब्स्टिकल्स, ठीक है, रेस्ट्रिक्शंस हटाने चाहिए जो इंडिविजुअल को आगे बढ़ने से रोक रहे हैं। ये सारी स्टेट की ड्यूटीज है जो ग्रीन ने बताई हैं। सो, हमारे आखिरी एक्सपोनेंट हैं बर्नार्ड बोसंक्वेट, ठीक है। बोसंक्वेट का मानना है कि एक अच्छी जिंदगी जीने के लिए फ्रीडम बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो, जो रैशनल विल है वो रिप्रेजेंट करती है जनरल विल को, ठीक है। जनरल विल क्या थी? Common good. बोसैंक्वेट मानते हैं कि स्टेट एक रेगुलेटिंग फोर्स है या एक कोऑर्डिनेटिंग फोर्स है। सो, अगर इंडिविजुअल को ऐसा लग रहा है कि जो स्टेट है वो जनरल विल के अगेंस्ट कोई काम कर रहा है, ठीक है, जो सोसाइटी के लिए अच्छा नहीं है, तो इंडिविजुअल स्टेट को रेजिस्ट कर सकता है, ठीक है, स्टेट के अगेंस्ट जा सकता है। बोसैंक्वेट का मानना है कि लिबर्टी आइसोलेशन में, ठीक है, अकेले स्टेट से हटकर अचीव नहीं की जा सकती है, बल्कि सबके साथ मिलकर अचीव की जाती है। लिबर्टी सबके साथ रहकर ही आप फील कर सकते हो। Liberty is a interest which is related with others and not with self, ठीक है। लिबर्टी एक ऐसा इंटरेस्ट है जो सभी से रिलेटेड है, अकेले सिर्फ खुद से रिलेटेड चीज नहीं है लिबर्टी। सो बोसैंक्वेट का मानना है कि इंडिविजुअल जब तक स्टेट का पार्ट है तभी वो लिबर्टी को एंजॉय कर सकता है, स्टेट से हट कर या टूट कर वो लिबर्टी एंजॉय नहीं कर पाएगा। So guys let's wind up the topic of liberty. So freedom को बचाना, ठीक है, फ्रीडम को लेना या फ्रीडम को अचीव करने की कोशिश करना, ये एक कंटिन्यूस प्रोसेस है, ठीक है। फ्रीडम कभी भी आइसोलेशन में अचीव आप नहीं कर सकते हो, सबके साथ मिलकर ही वो अचीव की जाती है, सबके साथ मिलकर ही उसे आप फील कर सकते हो, स्टेट से हटकर उसे महसूस नहीं किया जाता है। जब आपका सोसाइटी में सेम ऑर्डर होगा, ठीक है, एक एनवायरनमेंट होगा, वहां पर आप मैक्सिमम पॉसिबल फ्रीडम ऑब्टेन कर सकते हो और वही आपकी रियल फ्रीडम होगी जो आपको सोसाइटी में मिलेगी। सो, अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज, पॉसिबल क्वेश्चंस क्या आ सकते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ लिबर्टी से। पॉसिबल क्वेश्चंस यार जो मैंने यहाँ पे लिखे हैं ये मुझे खुद लगे कि ये क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है। अगर मैं एग्जामिनर होती तो मैं ऐसे ही क्वेश्चंस पूछती आपसे, अगर मैंने क्वेश्चन पेपर सेट किया होता तो। इसीलिए ये मेरे बनाए हुए क्वेश्चंस है, ठीक है, मैंने इन्हें कहीं से उठाया नहीं है किसी क्वेश्चन पेपर से, ये मेरे बनाए हुए क्वेश्चंस है। आप चाहो तो इन्हें आंसर लिख सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो, नहीं तो कोई बात नहीं, ठीक है। एक बार देख लेते हैं क्या है। What is the meaning of liberty, ठीक है, इसमें मीनिंग के साथ आप चाहो तो अगर याद हो तो डेफिनेशन भी दे देना। What are the dimensions of liberty, यानी किस किस तरह की लिबर्टी होती है, काइंड्स ऑफ लिबर्टी या टाइप्स ऑफ लिबर्टी लिखनी है।
सेकेंड है explain the relationship between law and liberty, what are various ways of safeguarding liberty, ठीक है। लास्ट है हमारा explain negative and positive concepts of liberty. यहाँ पे आपको जो मैंने व्यूज बताए हैं एक्सपोनेंट्स के या प्रोपाउंडर्स के, अगर जगह हो या अगर आपके पास टाइम हो और वर्ड लिमिट अगर परमिट करे तो आप वो चीज़ें ज़रूर मेंशन करना यार, व्यूज़ बहुत ज़रूरी है मेंशन करना, लेकिन अपनी वर्ड लिमिट में रहकर ही सारी चीज़ें लिखिएगा। गाइज आई होप हमने जो भी डिस्कस किया लिबर्टी के कॉन्सेप्ट में आपको समझ में आया हो। अगर नहीं समझ आया या आपको कोई प्रॉब्लम लगी है, आप चाहते हो कि कुछ इंप्रूवमेंट हो, सो प्लीज़ मुझे comment section बताइएगा। I will try my best to help you out, ठीक है। मैं खुद को भी इंप्रूव करने की कोशिश करूंगी। लॉ पीप्स मेरी इंस्टा आईडी है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ भी आकर मुझे डीएम करके अपनी प्रॉब्लम बता सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की। प्लीज़ अपने रिव्यूज़ ज़रूर दिया कीजिए वीडियोस के बारे में, इसी से मैं खुद को इम्प्रूव करती हूँ और आपको बेटर कंटेंट दे पाऊंगी। सो यार be a part of Law Mate family, ठीक है। Let's build a strong community. और जिसे भी इस वीडियो की ज़रूरत है उस तक प्लीज़ ये वीडियो पहुंचा दीजिएगा, ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए प्लीज़ ये मुझे ज़रूर बताइएगा comment section में। So thank you for watching this video friends and we'll meet soon in the next video. Good luck.